नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। MBN networks पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। 31 मार्च की रैली में arvindkejriwal को इंडिया अलायंस ने एक बड़ा झटका दिया। देखने में फील नहीं हुआ होगा आपको, लेकिन जिस समय रामलीला मैदान में मंच को डेकोरेट किया जा रहा था ना, उस समय सीएम arvindkejriwal की जेल के पीछे सलाखों वाला जो पोस्टर है, जिसे आप इन दिनों सोशल मीडिया पे भी देख रहे होंगे, और जो इनका आपका Twitter हैंडल है उस पे भी वही फोटो लगा हुआ है, सलाखों के पीछे arvindkejriwal। यही फोटो का पोस्टर मंच पे हैंग कर दिया गया था, जो बिल्कुल आई कैचिंग स्पेस पर था। यानी कि आप मंच को देखेंगे तो पहले आप arvindkejriwal को सलाखों के पीछे देखेंगे। एंड ये रिफ्लेक्ट करता है ना कि arvindkejriwal सलाखों के पीछे हैं। लेकिन जब कांग्रेस ने इसे देखा तो उन्होंने इस पे ऐतराज किया। फाइनली वो पोस्टर वहां से हटा दिया गया। लेकिन ये तो रामलीला मैदान का झटका था, जहां पर arvindkejriwal ने कभी sonia gandhi और लालू यादव को झटके दिए थे। अब ये जो झटका था, ये एक अलग किस्म का झटका था। कांग्रेस नहीं चाहती थी कि वहां पर किसी एक व्यक्ति की बात हो, जबकि अंदर खाने ये तय था कि सारी सिंपैथी arvindkejriwal के लिए अर्जित की जाएगी, क्योंकि जिस तरीके से arvindkejriwal ED के शिकंजे में हैं, उसी तरीके से बहुत सारे लोग आने वाले दिनों में आपको दिखाई देंगे। इस डर, इस खौफ की वजह से 31 मार्च को इंडिया अलायंस ने एक रैली का आयोजन किया था, जिसमें स्लोगन दिया गया था कि आ, लोकतंत्र बचाओ। लोकतंत्र को बचाना मतलब उस पे क्या मुसीबत आ गई है? वो तो सुरक्षित है, लोकतंत्र है इसीलिए तो आप वहाँ हैं। वो मैं अलग से बात करूंगी। खैर, अब इससे भी जड़ा बड़ा वाला झटका इन्हें 1 अप्रैल यानी कि आज राउज एवेन्यू में लगने वाला है, राउज एवेन्यू कोर्ट में, जहां उन्होंने अपने लिए खुद दलीलें देनी शुरू कर दी थी। आपको याद है ना, 28 मार्च को। उससे पहले उनकी पत्नी ने ये कहा था कि arvindkejriwal जी आपके बहुत चहेते जो हैं, जिन्हें आप बहुत प्यार करते हैं, वो 28 मार्च को एक बड़ा खुलासा करने वाले हैं कोर्ट में, जजेस के सामने। लेकिन वो क्या था? कुछ भी नहीं। वो मतलब जिसे कहते हैं ना कि खोदा पहाड़ निकली चुईया और वो भी मरी हुई।
खैर, उससे उन्होंने अपनी मुसीबतें बढ़ा ली और ज़्यादा। और इस बात पे बात होगी कि 31 की रैली में उनकी तस्वीर क्यों हटाई गई, ये भी जान लीजिए। प्रोजेक्ट तो ये किया गया था कि रैली केजरीवाल के लिए हो रही है, यानी कि उनकी सिंपैथी जितने भी वहाँ लोग रहेंगे। अब आप ये भी समझ लीजिए कि रैली में बहुत ज़्यादा भीड़ जो थी वो पंजाब से आई थी, तो एक तरह से वो भीड़ जुटाने का काम आम आदमी पार्टी का ही था। तो इसीलिए वो केजरीवाल की पोस्टर सलाखों के पीछे arvindkejriwal, मतलब कुछ और लगा लेते। क्या ये यही चाहते हैं कि उनके सीएम, हालांकि सबको पता है कि वो अब सलाखों के पीछे ही रहेंगे, लेकिन पहले से ही ये लोग उनके लिए बुरा सोच रहे हैं और राजनीति जो ना करवा दे वही समझिए आप। उनका, उनकी सिंपैथी लेने के लिए arvindkejriwal की विक्टिम कार्ड खेला जाना था, उनकी पोस्टर को लेकर के सलाखों के पीछे जो उनकी तस्वीर है। दरअसल पोस्टर हटाने की बात पर आम आदमी पार्टी के जो कार्यकर्ता थे उन्होंने हंगामा खड़ा कर दिया था। लेकिन दूसरी तरफ कांग्रेस ने पहले ही ये कहा था कि एक व्यक्ति पे ये रैली केंद्रित नहीं होने वाली है। और कांग्रेस के जो नेता हैं राज्यसभा सांसद जयराम रमेश, उन्होंने 30 मार्च को ये कहा था कि रामलीला मैदान में लोकतंत्र बचाओ कार्यक्रम में किसी व्यक्ति विशेष पर फोकस नहीं होगा, बल्कि कई सारे मुद्दे होंगे। अब मुद्दे भी आपने देख लिए। मुद्दे ये थे कि उनकी जान बच जाए, उन्हें ED और cbi परेशान ना करे। बेसिकली तो बात यही थी ना। और अब लोकतंत्र बचाने की बात भी समझ लीजिए कि लोकतंत्र बचाने की इन्हें क्या ज़रूरत है। और इन्हें ये नहीं समझ आ रहा कि लोकतंत्र है, लोकतंत्र सुरक्षित है, इसीलिए आप मंच से जो आपके मन में आ रहा था आप बोल रहे थे। अगर लोकतंत्र नहीं होता तो आपको इतनी इजाज़त नहीं थी कि आप जिस तरीके से बोल रहे थे, जिस तरीके से आ, MallikarjunKharge ने rahul gandhi के ही टुकड़े-टुकड़े कर दिए। तो मतलब ये सब बातें लोकतंत्र आपको कहने की इजाज़त देता है, तो लोकतंत्र सुरक्षित है। और अब मैं आती हूँ सुनीता केजरीवाल पर। दरअसल केजरीवाल ने अपनी पत्नी को, सुनीता केजरीवाल को ये जेल से पढ़ा करके भेजा था। जेल I mean ED की कस्टडी में है, that is also like the like jail. हालांकि वहाँ वो बड़े मज़े में हैं। उन्होंने खुद ही कहा था कि मुझे ED से कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ED उनके अकॉर्डिंग उनके साथ बिहेव करे और उनके अकॉर्डिंग वो अपने, मतलब अपने अकॉर्डिंग वो उनके जवाब देंगे। और इस समय भी वो ED को सहयोग नहीं दे रहे हैं, लेकिन सुनीता केजरीवाल विक्टिम कार्ड चलाने के फिराक में थी। हालांकि पोस्टर हटा दिया गया, लेकिन फिर भी कहीं-कहीं आपके कार्यकर्ता पोस्टर नुमा जो झंडा था उसको घुमाते हुए घूम रहे थे मैदान में, लेकिन मंच से तो पोस्टर हटा दिया गया ना, तो एक तरीके से आम आदमी पार्टी की बेइज्जती तो हो ही गई। arvindkejriwal की औकात तो दिखा दी गई ना कि हम arvindkejriwal के लिए यहाँ बात नहीं करने आए। हालांकि इनडायरेक्ट वे में सभी ने यही कही, क्योंकि जिस तरीके से arvindkejriwal फंसे हुए हैं, जितने लोग वहां थे किसी न किसी तरीके से किसी न किसी जांच एजेंसी के चक्कर में फंसे हुए हैं, कुछ बेल पर हैं, कुछ जेल से छूट के आए हुए हैं। अब आप ये भी जान लीजिए कि केजरीवाल का 1 अप्रैल को कोर्ट में क्या-क्या हो सकता है। दरअसल ED ने दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal को 21 मार्च को उनके शीश महल से गिरफ्तार किया था। उनके साथ 10वां सम्मन भी था और गिरफ्तार भी उन्होंने कर लिया। इस समय arvindkejriwal 1 अप्रैल तक ED की हिरासत में हैं। और कांग्रेस के नेता जयराम रमेश ने कहा था कि विपक्षी दलों के एक सिटिंग मुख्यमंत्री, दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal समेत कई मुख्यमंत्रियों को जेल में डाल दिया गया है। और इस दौरान उन्होंने ये भी कहा कि सरकारी एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है और चुनावी बॉन्ड घोटाला समेत कई बातों को वो घुमा फिरा करके कह रहे थे, जिनकी वो चर्चा करने वाले थे रामलीला मैदान में। लेकिन उनकी ये बात कितनी बेमानी है, ये एक you know judicial proceeding का हिस्सा है, जिसमें इस समय arvindkejriwal हो, हेमंत सोरेन हो, या फिर और जो एक्सपेक्टेड लोग हैं, लाइक अभी पिछले दिनों अखिलेश यादव को भी तो cbi ने कॉल किया था ना, तो उन्होंने कहा था कि नहीं, आप या तो मेरे घर आ जाइए या तो आप वीडियो कॉलिंग पे कर लीजिए, अभी मैं बिजी हूँ चुनाव में। तो और एक आध दिन में उनको फिर से समन करेगी cbi. इसी तरीके से वहां जितने लोग दिखाई दे रहे थे, जितने चेहरे थे, sonia gandhi, rahul gandhi फेस कर चुके हैं cbi को। इसी तरीके से और कई सारे लोग हैं। अच्छा, हेमंत सोरेन की पत्नी वहां थी। तो कहने का मतलब ये कि जितने लोग वहां दिखाई दे रहे थे, सब किसी ना किसी जांच एजेंसी की गिरफ्त से या तो गुजर रहे हैं या तो फिर गुजर के जेल पहुंच चुके हैं। अब आप समझिए कि arvindkejriwal का कोर्ट में क्या-क्या हो सकता है 1 अप्रैल को, यानी कि आज।
क्योंकि उनकी साढ़े ग्यारह बजे तक की हिरासत है और नेक्स्ट जो उन्हें कस्टडी लेनी है साढ़े ग्यारह के बाद से उनकी रिमांड ली जा सकती है। मतलब तब उनका टाइम जो है, डेडलाइन जो है उनकी साढ़े ग्यारह बजे तक की है रिमांड की। और ED अभी दो से तीन दिन की और रिमांड टेक्निकली ले सकती है, क्योंकि पंद्रह दिन की रिमांड ED ले सकती है। बाईस को उन्हें छः दिन की रिमांड मिली थी एंड उसके बाद फिर चार दिन की रिमांड जो आज साढ़े ग्यारह बजे ख़त्म हो रही है। उस हिसाब से ED को अभी और आ, रिमांड को एक्सटेंड करने का उनके हाथ में है कि वो कर सकते हैं। इसके अलावा जो सबसे बड़ी मुसीबत है, दो एजेंसीज और तैयार बैठी हैं arvindkejriwal को अपनी हिरासत में लेने के लिए, एक cbi और दूसरी एनआईए। cbi क्यों? इसलिए कि के कविता ने कई खुलासे किए हैं। इसके अलावा ठग सुकेश जो तिहाड़ जेल में ही बंद है, वो भी भाई बड़े बम फोड़ रहे हैं, नई नई बातें बता रहे हैं। कुछ उन्होंने ऐसी बातें के कविता और केजरीवाल को लेकर के कही हैं जिनको लेकर के मुसीबतें और बढ़ने वाली हैं, के कविता की भी और केजरीवाल की भी। अब आप सोचिए कि एनआईए क्यों उनको कॉल करना चाहती है, क्यों रिमांड पे लेना चाहती है, क्यों अपनी कस्टडी में लेना चाहती है? क्योंकि आपने पिछले दिनों सुना होगा कई विदेशों के आ, जो नेता हैं केजरीवाल की गिरफ्तारी पे अंट-शंट बयान दे रहे हैं, यानी कि उनके पेट में दर्द हो रहा है। arvindkejriwal इस समय ED की कस्टडी में है और चुनाव के दौरान है। तो भाई ये तो हमारा घरेलू मामला है ना, उनके पेट में दर्द क्यों हो रही है? एक और बात, एनआईए इसलिए भी केजरीवाल से कुछ बातों को पूछना चाहती है क्योंकि कई ऐसे संगठन हैं जो भारत विरोधी हैं, जिनके साथ arvindkejriwal के कनेक्शन बिल्कुल साफ दिखाई दे रहे हैं। और आपको पता ही है, पन्नू ने तो एक वीडियो में खुलासा भी किया था कि किस तरीके से इन्होंने एक खालिस्तानी को छोड़ने की हामी भर दी थी, पैसे भी ले लिए थे और बहुत सारा पैसा इनको मिल भी चुका है। प्लस पंजाब में जो चुनाव हुए उसके लिए एक बड़ी खेप आई थी पैसों की। ये सब चीजें एनआईए पूछना चाहती है।
तो इस समय कुल मिला के केजरीवाल पे एक के बाद एक बड़ी मुसीबत बैठी हुई है, मतलब लाइन में है मुसीबत है ना। अभी तो ED की हिरासत में है, गिरफ्त में है, उसके बाद cbi, देन फिर एनआईए। तो कुल मिलाकर के मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि दिल्ली के सीएम arvindkejriwal पे एक के बाद एक लगातार मुसीबतें हैं। भले ही ये कितनी रैलियां कर लें, क्योंकि अब चुनाव है, रैलियां तो ये करते ही रहेंगे और हो सकता है कि ये केजरीवाल का आ, को लेकर के अपना गाना बजाना जारी रखें, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। एंड जो इंडिया अलायंस के दूसरे घटक दल हैं उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ रहा। आप के लोग जो हैं वही इसको गाना गाएंगे। एंड अभी तक केजरीवाल ने रिजाइन भी नहीं दिया है, ये बहुत इम्पोर्टेंट फैक्टर है। अब उनसे रिजाइन भी लिए जाने का वक्त आ रहा है और उसके बाद ये भी सोचना होगा कि ये सत्ता किसके हाथ में दी जाए। तमाम सारी बातें हैं जो अभी भविष्य के गर्भ में है। तो आपने मेरे साथ दोस्तों पूरा वीडियो देखा, अगेन आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं चाहूँगी कि अगर आप मेरे कंटेंट पसंद कर रहे हैं तो मेरे वीडियोस को आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, ताकि ये सब बातें लोगों को पता चले। एंड अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लीजिए। एंड जो बेल आइकन है उसको दबाना मत भूलिए, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. इसके ज़रिए आप मेरे वीडियोस, नोटिफिकेशंस ऑटोमेटिकली आपको मिलते रहेंगे। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।